अई ह्लो गाईज आज जो लास्ट क्लास में हमने स्टार्ट किया था प्रोपर्टी जो फ्योर सबस्टांस हम उसी को आगे कॉंटीनियू करेंगे हमने पढ़ा था टी-एस डायग्राम पढ़ा था फिर उसके अंदर सब कूल्ड रीजन पढ़ा था सूपर हीटिड रीजन प यहां पर इसके यहां पर जो है आपका इसको बोलते हैं वेट रिजन यहां पर आपका लिक्विड होता है यहां पर आपका वेपर होता है और इसमें लिक्विड प्लस वेपर दोनों होते हैं यहां पर इसको बोलते हैं वेट रिजन ठीक है तो हम इसको लिख सकते हैं क्या ल It is a region in which liquid vapour mixture exists in equilibrium. लिक्विड एंड वैपर, लिक्विड एंड वैपर mixture exist करता है, equilibrium में, और दूसरी चीज, एक और लिख सकते हैं, इसके बारे में एक point और, suppose करो आपका जो जैसे हमने curve बनाई थी, यहां पर यह है, ठीक है, यह constant pressure line है, इसमें suppose करो अगर point यह 1 है आपका, तो देखो T1 क्या होगा, यह T1 temperature होगा, और saturation temperature की जो बात कर रहे थे हम, यह क्या होगा, यही आपका T saturation होगा, यानि कि T1 equal to क्या होगा यहां पर, T1 equal to T saturation, यानि कि इस curve पे यह point कहीं भी अगर होगा, तो यह किसके equal होगा temperature, उसका saturation, temperature के equal होगा, देखो क्या कहा था, हमने liquid वाला reason वो है, यान पे सब cool reason होगा है, जहां पर actual temperature, saturation temperature से कम है, super heated reason में क्या होता है, actual temperature, saturation temperature से ज्यादा होता है, और wet reason में actual temperature किसके equal होता है, saturation temperature के equal होता है, ठीक है, तो हम इसको लिख सकते हैं, whenever, whenever the fluid is in, fluid is in, wet reason, ठीक है, its temperature will be equal to, will be equal to saturation temperature, इसका temperature किसके equal होगा, saturation temperature के, ठीक है, तो जब तक यहां पर होगा, wet reason में होगा, तो इसका temperature जो होगा, वो saturation temperature के equal होगा, ठीक है, तो अब actual में क्या होता है, इसको हम, एक चीज़ और पता देता हूं आपको, इसको, यह जो one point है, इस one point को हम इस तरह से denote करते हैं, इसको हम ऐसे लिख लिखते हैं, ठीक है, और यह liquid और यहां पर आपकी वैपर, तो यह one point की condition है, liquid प्लस वैपर, इसको आप यहां पर liquid लिखोगे, इसको वैपर लिखोगे, ऐसा नहीं लिखते हैं, इस point पर क्या होता है, प्योर liquid होता है, तो हम यह शो कर देते हैं, कि यह जो इस point पर जो चीज होगी, वो यह है, और इस point पर जो चीज होगी, वो यह है, यह यह वैपर है, और यहां पर क कंडीशन एक्शुल में 0.1 की है लेकिन उपर वाली स्टेट है वह क्या है वैपर। वैपर किस पॉइंट पे हैं किस पॉइंट पे और यह नीचे आरे कंडिशन के इसकी लिक्विड प्यॉर लिक्विड तहां पर है यहां पर इस पॉइंट पर तो हम ऐसे शोगर देते हैं इसको ठीक है इस टाइप से शोगर सकते हैं अब नेक्स्ट देखो एक चीज ओड़ और फिर से हम यह टी-एस दाइग्राम मनाते हैं अब इसमें तीन रीजन होगे हमारे पास रीजन वन रीजन टू रीजन थ्री रीजन वन में लिक्विड फेज है यहां पर क्या है लिक्विड प्लस वैपर फेज है और यहां पर क्या है सिर्फ वैपर फेज है ठीक है तीन फेज होगे तो डिग्री ओफ फ्रीडम का जो फ degree of freedom के लिए हमारे पास क्या था f plus p is equal to c plus 2 ठीक है f plus p is equal to c plus 2 यह आप किस ने दिया था gives ने दिया था gives phase rule यहाँ पर p क्या है आपके number of phases c है आपके number of component और f जो है आपका क्या है degree of freedom f क्या है degree of freedom ठीक है तो देखो आप reason 1 में देखो तीनों में निकालते हैं reason 1 यहाँ पर reason 2 और reason 3 तीनों में निकालते हैं reason 1 में देखो F हमें निकालना है P क्या है number of phases reason में number of phase कितना है सिर्फ liquid है phase कितना है 1 कौन सा liquid component कितने है ये भी 1 है क्योंकि सिर्फ हमने पानी ही लिया है H2O ही है सिर्फ component कितने हो गए 1 component भी 1 और phase भी 1 तो degree of freedom की value क्या आएगी F plus P C plus 2 रखोगा इसमें F plus P P की जगे 1 C C की जगे भी 1 तो F की value आएगी आपके पास 2 degree of freedom की value इस reason में आएगी आपके पास 2 ठीक है reason 1 में अब आते है reason 2 की बात reason 2 में P की value P मतलब number of phases कितने है देखो liquid plus vapor 2 phase हो गए liquid plus vapor 2 हो गए liquid plus vapor 2 phase हो गए phase 2 हो गए component component तो एक ही है दोनो H2O ही है सबज़ेगा है liquid में भी H2O है vapor में भी H2O है ठीक है इसका बाद यह फर्मॉल रगाएंगे F plus P F plus P मतलब F plus 2 is equal to C की value कितनी है 1 plus 2 तो F की value कितनी आई 1 degree of freedom 1 इस जगे पर degree of freedom 1 है यहाँ पर 2 है यहाँ पर 1 है फिर third reason में देखते हैं थर्ड रिजन में number of phases क्या है 1 कौन सा phase है सिर्फ vapor का ठीक है number of phases 1 है सिर्फ vapor phase है component कितने है component 1 ही है कौन सा है water का ठीक है component 1 ही है H2O है उसके बाद F plus P F plus P is equal to C plus 2 वाली में equation में रखेंगे F plus F plus P P की जगे 1 C की जगे 1 और यहाँ पर 2 तो यहाँ पर degree of freedom की value आई 2 जगो degree of freedom इस subcult and superheated reason में तो 2 है first में और third में कितनी है 2 और wet reason में कितनी है 1 है चलो अब इसको देखते हैं यह ऐसा क्यों है देखो सबसे पहले में constant temperature line बना देता हूँ ठीक है यह T-S diagram है T-S diagram पर constant temperature line क्या जाएगी इस type से सारी की सारी line horizontal line होंगी constant temperature इस पूरी line पर temperature सेम रहेगा ऐसे ही होगी ठीक है फिर दूसरी constant pressure line constant pressure line कैसे बनती थी यह constant pressure line है ठीक है अब देखो इस reason के अंदर इस reason के अंदर constant pressure line तो inclined है यह जेखो है लेकिन constant temperature line क्या है horizontal है तो इस reason में pressure and temperature दोणों अलग-अलग change झोते हैं अलग-अलग vary हो रहे हैं ठीक है constant pressure line इस direction मेर Stadium तारिक्षन में को दोणों अलग-अलग तरह से vary हो रहे हैं लेकिन जैसे ही हम इस region में जाते हैं wet region में यहां पर दो वेरिवल होगे temperature and pressure अब देखो यह जो यहां पर है इस जगह इस जगह क्या है यह भी horizontal है और यह भी horizontal constant pressure line भी horizontal और constant temperature line भी horizontal अब दोनों constant temperature and pressure जो है एक दूसरे पर depend हो गए independently वेरी नहीं कर रहे ठीक है है root-freedom नंब्र आफ इंटेंसिव प्रोपर्टी वेयरिज डाट वेज इंडीपेंडेंटली इंडीपेंडेंटली वैरी नहीं कर रहे हैं। ठीक है तो यहांब रहे हैं कि यहांब सबस्क्राइब कर रहा है वैस़ टेंप्रेशो mais überall वैसे ठीक है constant pressure line अलग है constant temperature line अलग है तो यहाने की pressure and temperature independently vary हो रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर degree of freedom इसलिए 2 है ठीक है degree of freedom यहाँ पर 2 क्यों है temperature pressure अलग अलग vary कर रहे हैं तो 2 होगी the temperature and pressure दो intensive variable होगे यहाँ पर temperature and pressure क्या है एक साथ ही vary कर रहे हैं मतलब temperature and pressure एक दूसरे से independently vary नहीं कर रहे हैं तो इसलिए यहां पर एक ही degree of freedom होगी यहां पर फिर से constant pressure and constant temperature लाइन अलगते हैं तो independently vary कर रहे हैं तो degree of freedom कितनी होगी वहां पर two होगी तो इस इस वेट रिजन में degree of freedom आपकी one होगी बग की दौनों रिजन में आपकी degree of freedom two होगी तो इसको आप note करके ऐसे लिख सकते हैं कि नोट कि और यह नोट बहुत important है ठीक है यह नोट बहुत important है इस पर हम star लगा लेते हैं एक दो तीन स्टार थ्री स्टार किक थ्री स्टार नोट है दा डिग्री ओफ फ्रीड़म इन subgold and superheated the degree of freedom in subgold and superheated reason reason is 2 दो है प्रेकेड में लिखो temperature and pressure can be varied independently with respect to each other ठीक है उसके बाद पारग्राफ चैनल के लिख लेंगे the degree of freedom degree of freedom in wet reason is one or bracket of a legal temperature and pressure cannot be varied independently with respect to each other independently vary नहीं कर सकते इसको ठीक है टेंप्रेचर एंड प्रेशर को वेट्रिजनम इसलिए वहाँ पर degree of freedom क्या है आपकी one है ठीक है यह बहुत important है not ठीक है आपको समझ में आगया हुगा चलो अब आगे पढ़ते हैं आगे पढ़ते हैं इसमें कि नेच्स तिंग कि लेटेंट हीट को देखो मैंने आपको एक चीज बताई मैंने आपको बताया कि यहां पर एक पॉइंट था हमने इसको हीट करना स्टार्ट किया हीट करते रहे हीट करते रहे हीट करते रहे यहां पे पहुंचा फिर से फिर हीट करते रहे हीट करते रहे हीट करते रहे यहां पे पहुंचा फिर हीट करते रहे यहां पहुंचा ठीक है अब यहां से यहां तक इस पॉइंट से लेके इस इस पॉइंट तक हमने इसको हीट तो किया लेकिन टेंपरेचर कितना रहा सैचुरेशन टेंपरेचर के इकोल ही रहा ठीक है टेंपरेचर कितना रहा सैचुरेशन टेंपरेचर के इकोल ही रहा इस वन पॉइंट से लेके स्पोज करो यह पॉइंट आपका वन है और यह टू ह one point से लेके two point तक हमने इसको hit तो किया, ठीक है, लेकिन इसका जो temperature है वो change नहीं हुआ, तो heat थी वो कहाँ गई, वो heat जो आपने दी, वो कहाँ गई, temperature तो चेंज नहीं हुआ, एक्षॉल में वो जो हीट थी वो गई आपकी फेज चेंज करने में यहां से वन से लेके टू तक जो आपने हीट दी वो हीट गई उसका फेज चेंज करने में ठीक है फेज चेंज करने में फेज चेंज करने में देखो एक्षॉल में टेंप्रेचर कैसे बढ़ता है टेंप् इनर्जी बढ़ जाएगी उससे आपका temperature बढ़ जाएगा simple ठीक है उसके बाद हमने पढ़ा भी था internal energy function of temperature होती है तो यहनकी heat कहां चली की मॉल्कुल एक दूसरे के गले लगे हुए होते हैं ठीक है तो एक दूसरे के बिल्कुल सटे हुए होते मॉल्कुल ऐसे होते हैं ठीक है एक दूसरे के हाथ पकड़े में होते हैं मालो मैंने अब दूसरे का हाथ पकड़ा रखा दूसरे ने मेरा हाथ पकड़ा इस टाइप से और जो gases phase होता है उसमें molecules का परसमें कोई connection होता ही नहीं है Molecules मतलब freely होते हैं एक वहां पर एक वहां पर कोई भी उनके बीच में ऐसे हाथ बख़ए हुए नहीं होते हैं ठीक है तो जो liquid phase में जो molecules एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं अब heat जब यह 100 degrees centigrade temperature पें पहुँच जाता है जब यहां पर one point पे पहुँच जाता है तो वह क्या होता créer在 अब उसको free होना है उसके पास ऐसे होता ह differences कि जिससके पास जैदह पैसा हो जाता है वह लोग अलग हो जाते हैं separate होvad तो ऐसे अगर अगर उसको ज्यादा एंशी मल के और ज्यादा एटिटूरा ता अगर यह बाहर जाना, फ्री होना चाता जो यह हाथ पकड़ा हुआ यह बंधना इसको छूड़ाने चाता है ठीक है तो जैसे ही मोलेक्यूल ने उसके बाद हीट ली हीट लेके उसने क्या किया वो जो हीट थी वो एनर्जी वो इसको हाथ को छुडाने में हाथ को छुडाने में एनर्जी लगी वो जो हीट ली उसने यहाँ पर एनर्जी यहाँ पर यूज की हाथ को छुडाने में आप एसी हाथ चुट जाएगा वह टेगा उड़ जाएगा उड़ जैगा मदल में तरने में कनवैट हो जाएगा तो वर्फ में जला गया वैपर शुड़ाया उस एनर्जी से तो वहां पर क्या वह बॉंड डूटा यानि कि जब फेज चेंज होता है तो इंटरनल एनर्जी नहीं बढ़ती यानि की टेंपरेचर नहीं बढ़ता है क्या होता बॉंड तूटते हैं तो बॉंड टूटेंगे उनके क्नेक्शन टूटेंगे आपकस में तो मॉलेक्यूल फ्री हो जाएगा यानि की नगर उस एनरजी का यूज किशा में करने में तो वन से लेके टू तक जब्र तक की सारेकसार मॉलेक्यूल वेपर फिज में नहीं पहुंच जाते तब तक वो बॉंड स्टूपते रहेंगे तब तक वो हाथ छोड़ाते रहेंगे आपस में और तब तक वो सारे के सारे जाते रहेंगे ठीक है तो इसी लिए क्या हो रहा देखो यहां पर टेंपरेचर चेंज नहीं हो रहा है तो यहां Distress associated with Change in Phase Is known as Latent heat और ये Constant Pressure पर हो रही है ये किसे हो रही है Constant Pressure पर Heat Transfer किसके Kollegin होती है Enthalpy के ednik θ गे hearts change in enthalpy Latent heat को directly हम लिख सकते है changing in enthalpy ठीक है तो इसके लिए लिखेंगे ода है, the heat associated with phase change is known as latent heat, उसको क्या कहेंगे, ठीक है, अब हम लिख लेते हैं, परागराफ चेंज के, चेंज करके, as phase change कहां पर हो रहा है, constant pressure पर हो रहा है, as phase change occurs at constant pressure, as phase change occurs at constant pressure, तो, latent heat is equal to, latent heat is equal to, heat supplied at constant pressure, heat supplied at constant pressure, and which is equal to enthalpy, and which is equal to enthalpy, अगर आपको याद हो, तो क्यों पी जो होती थी, वो dh के equal होती थी, heat supplied at constant pressure, किसके equal होती थी, dh के equal, तो latent heat को क्या लिख सकते हैं, हम, latent heat को क्या लिख सकते हैं, latent heat, latent heat is equal to heat supplied at constant pressure, that is equal to dh, यानि कि यहां पर लिख सकते हैं, latent heat को हम क्या लिख सकते हैं, h2 minus h1, h2 minus h1, और एक, और मस्त चीज यहां पर देखो, यह जो कर्व है, इस कर्व को हम दुबारा से बना लेते हैं, इसको मैं red line से बना लेते हैं, यह कौन से थी, saturated liquid कर्व, और जो दूसरी कर्व है, यह वाली, इसको blue से बना लेते हैं, यह आपकी saturated vapor curve, blue वाली कौन सी है, saturated vapor curve, और जो red वाली है, इसको क्या बोलते हैं हम, saturated liquid curve, ठीक है, saturated vapor curve and saturated liquid curve, अब इस कर्व के उपर, इस कर्व के उपर जो भी point होगा, जो भी कुछ होगा, उसको हम किस से रिनौट करेंगे, F से, उसको किस से रिनौट करेंगे, F से, और जो liquid, saturated vapor curve पर जो भी point होगा, उसको हम represent करेंगे, G से, इस curve के उपर F, और इस curve के उपर G, देखो, जैसे one point किस curve के उपर है, इधर वाली red curve पे, तो one point को लिखेंगे हम, H F, one point को लिखेंगे, H F, और two point किस का रुपे है, G वाली पे, तो H G, तो latent heat को हम लिखेंगे, two point को क्या लिखेंगे, G, और one point को क्या लिखेंगे, H, ठीक है, H G minus H F, और इसको लिखते हैं, H F G, second minus first होता है, यही चीज, यह बहुत important है, ठीक है, यह बहुत important है, इस वाली curve पे, जो भी point होंगे, उनको F लिखेंगे, और इस वाली curve पे, वैपर वाली curve पे, जो point होंगे, उनको G लिखेंगे, तो two point किस पे, जी पे, तो two की जगे क्या लिखेंगे, जी और one की जिगह क्या लिखेंगे एफ ठीक है यह याद रहना यह बहुत important है ठीक है अब जैसे आपको यहां मताया मैंने ठीक है इस कर्व यह जो कर्व है आपकी यह इस ताइप से इस कर्व के मैंने क्या आपको सारे F लिखेंगे, F लिखेंगे मतलब U अगर होगा तो U F लिखेंगे, जैसे H होगा तो H F लिखेंगे, ठीक है, S होगा तो S F लिखेंगे, इस टाइप से, इस साइड में, और यह जो दूसरी कर्व है, इधर वाली, इधर क्या लिखेंगे, सारे G, यानि कि U G, F, H G, S G, इस टाइप से, इस कर्व के उपर जो पॉइंट होगे उनको, इस कर्व के उपर जो पॉइंट होगे उनको, और इधर वाली, जो लिक्विट वेपर कर्व है, उसके उपर सब पॉइंट होगे, F लगाएंगे, और लिक्विट, सारी, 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 सार आप जी लगाएंगे यह याद रखना बहुत इंपोर्डेंट है ठीक है अब एक चीज और देख लेगते हैं अब फिर से हम अब आफट यह टीक है सब्सक्राइब आपका प्रेशर कम था तो इस पॉइंट से लएकिए इस पॉइंट तक की ही तो हीट जो थी उसको लिखाने लेटेंट हीट तो लेटेंट हीट 1 लिखने पर लिखें लहाँ ठीक है, ये LH1, फिर दूसरा, दूसरा constant pressure line ये वाली, ये क्या है LH2, ये LH2, फिर थर्ड, थर्ड कौन स्पोस्पर ये है, ये वाली यहां से लेके latent heat 3, और ये वाली स्पोस्पर फॉर्थ, LH4, तो जैसे जैसे हम नीचे से उपर जा रहे हैं, यहां पर कौन सा point होता है, critical point, जैसे जैसे हम नीचे से उपर जा रहे हैं, जैसे जैसे pressure बढ़ता जा रहा है, latent heat आपकी कम होती जा रही है, latent heat क्या होती जा रही है, कम देखो, यहां पर यह value है, फिर decrease हो गई, फिर और decrease हो गई फिर और decrease हो गई तो जैसे जैसे हम evolving लेटेंट हीट की value कम होती जारी है और critical पे तो यह all company लेटेंट हीट की value क्या होगी जीरो गएए और रेकली ऐसे जाय सहाँ ठीक है critical part के लेटेंट हीट की value क्या होगी जीरो तो यानि कि जैसे-जैसे pressure increase होगा latent heat of vaporization आपकी क्या होगी decrease होगी ठीक है इसको note करके लिखेंगे बहुत-बहुत अच्छा note है जैसे-जैसे जैसे pressure बढ़ेगा वैसे-वैसे latent heat आपकी कम हो जाएगी और critical point पर यह क्या हो जाएगी जीरो ठीक है तो हम इसको लिखेंगे नोट करके लिखेंगे बहुत इंपोर्टेंट है ये वाला नोट भी ये वाला आप लगा लो 4 स्टार है ठीक है लास्ट नोट हमने 3 स्टार लिखा था अब 4 स्टार लिख रहे हैं देखो क्या लिखना है with increase in pressure लिखेंगे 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 लि